कि अगर एक बात करें आपके बाद स्पैरल कॉंबिनेशन का अगर हम सर्कृट कंसिडर करते हैं कि अच्छा देखो जो सर्कृट डायग्राम में ना सर्कृट डायग्राम से भी आपको आइडिया हो जाएगा कि आपने जो हो किस तरह से कंप्लीट करना होती है और किस तरह से होते हैं कि आपको पता है की अपने देखा होगा और वल्ट मीटर देखा होगा अब नॉर्मली होता है कि कि ए मीटर में जो हैं वह दो नॉब्स थी मैं दुबारा भी दिखा देता हूं एक मिनट कि कि देखा होगा आप ने एक प्लस के लिए होता है और माइनस वाली एक और फिलफ्ल वाले दो आपके पर टेर्मिनल दिये होते हैं और इसी अब आप इस डाइग्राम में देखो तो इस डाइग्राम में नॉर्मली क्या है कि एक आपके पास ये नेगेटिव कनेक्शन ये वाला नेगेटिव है अब में पास लाइग्राम में अनुकि नेगेटिव ह्याओ है हयाल में और अब मतलब को कराऊच सबूरी वाले कर रहें है तो फिर आप सको प्लस थी में लगा से मुण थेृट्रा त्थ्व शैथ को नीचे में लगा रहे हूं तो थ्री एंपेर के लिए देखो आपके पास स्केल उपर वाला यूज होगा जी रो वन टू थ्री ठीक है तो डिवीशन उपर से काउंट होंगे और अगर आप 0.8 में लगा रहे हो तो उसके लिए डिवीशन नीचे दिया है जीरो टू पॉइ पास वल्ट मीटर में होता है तो आपके पास भी जो लैब में मीटर है उसमें पी सेम इसी तरह का कॉंसेप्ट इसमें भी पर देखो फाइव हंड़िड तक जा रहे हैं नीचे तक तो आप हंडर से कनेकरो ताकि आपकी रीडिंग राएग वरना अगर आप फाइव हंडर् नहीं आती तो बस यह डिफ्रेंस होता है और बागी जो इसमें आपने सर्कृट बनाना होता है सर्कृट का काम इस तरह से होगा कि लैट सब्पोज अगर हम सर्कृट कॉम्बिनेशन की बात करें अब इसमें सीरीज और पैरल बहुत इंपॉर्टेंट होता है याद रखना और इसमें थियोरी का भी कुछ बेसिक्स याद होने चाहिए तो थोड़ा सा और सा के टीजी हो जाएगा जैसे अगर आप पैरल काम्बिनेशन बना रहें तो पैरल काम्बिनेशन में कौन सी कॉंटिटी सेम रहती है वोल्टेज या अलेक्टिक करेंट आज़े जब आपके पारेल कंबिनेशन की बात होती है तो पारेल कंबिनेशन में वौल्टेज सेम होता है मतलब आपके पारेल कंबिनेशन में लगेंगे जिस तरह भी यहां पर दो कॉम्बिनेशन आपके पास पैरल में आएंगे अब इसके बीच में कॉम्पोनेंट्स लगा देते हैं और कॉम्पोनेंट्स आपके पास एक वॉल्ट मीटर आगया है यहां पर और यहां पर जो है वो रेजिस्टर और यहां पर दूसना रैजिस्टर आजहेगा यहां पर की का कनेक्शन आजहेगा और एक मीटर यहां पर होगा बलकुल लेफ्ट पर यह आपके पास वॉल्ट मीटर है यह एम मीटर है और बागी जो यहां पर वैलीज़ लो करेंगी वह वैल्यू इस तरह से होंगी कि यहां से वैल्यू इलेक्रिक करन्ट की होगी अच्छा देखो इसमें कनेक्शन इस तरह से होता है बिल्कुल स्टार्ट से अगर आप बनाओ तो यह आपके पास आगी बैटरी प्लस माइनस तो सबसे पहले आपका जो कनेक्शन स शुरू करोगे पॉजिटिव से अब देखो यह सरक्ट डाइग्राम है आपके बास तो हमने सबसे पहले पॉजिटिव टरमिनल से कनेक्श किया बैटरी के और उसको कनेक्श कर भी है की से अच्छा का काम यह होता है कि आपको बार बार सरक्ट क्योंक्श लगी वी यह उसक यह जारा है पॉजिटिव के साथ मैं आपने दे और नौर्मी्ल दो कनेक्शन होते तो एकको कार दिया की साथ और की का दूसरा कनेक्शन जा रहा है एम मीटर का पॉजिटफ टा मेंल होगा उस में लगाना है थे यहां आपको होते हैं तो जो यहатель यह हो उसके सरक्य अक्स है पोजिटिफ से बैटरी के कनेशन आया था तो आपने उसको मेटर के पॉजिटिब में ही लगाना है ठीक है फिर नेगिटिव जो होगा एम मीटर का वह आगे चला जाएगा अब यहां पर जोए डबल कनेक्शन है अब नेगेटिफ पर कनेक्शन जो यह वो इनके साथ जाएगा राजिस्टर के साथ मतलब एक बाल आप नेगेटिफ से निकालोंगे और उसके आगे आप दो वार्ड और लगा दो तो एक कनेक्शन से दो बन जाएंगे ब्रांच की तरह बन जाएगी वह तो एक करेंट आपके पास यहां फ्लो करेगा अब यह दो कनेक्शन बनाने का रीजन यह आप यहां पर यूज कर रो पैरल कॉम्बिनेशन पैरल कॉम्बिनेशन में आपके पास होता है यह कि जो वॉल्टेज है वॉल्टेज सेम रहता है और बागी जो इलेक्ट्रिक करेंट है इलेक्ट्रिक करेंट की वैल्यू डिवाइड हो जाती है डिपेंड करता है रेजिस्टर की वैल्यू किस तरह से अगर रेजिस्टेंस की वैल्यू हाई है तो आपको मतलब उसके फ्लो को थोड़ा सा स्लो डाउन करना तो अगर आप बड़ी वैल्यू रेजिस्टर की हूं है जो कि हमें place मिल जाएंगी से टोटल कितना ओएर और यहां से जाने के बाद यह बाझ है करण्ट आपके पास में व कुछ तो बहुत में कितना कितना में आवा व तो हमें यहां से यवन और एटू में यह वह और एक चीजस इसमें वीयाद रतनी है कि em meter को जब भी आप किसी भी circuit में लगाते हो वो हमेशा series में लगता है मतलब उसका एक end किसी और component के साथ होगा दूसरा end किसी और component के साथ होगा जिस तरह यहाँ पर भी अगर आप देखो तो एक component उसका battery के साथ connect हूरी है एक तो वल्ट मीटर आपके पास हमेशा अनने कनेक्ट होगा जो है इसे मतलब हो दोनों राजिस्टर के वाल्टेज को नहीं है पर एक ट्रीज करने का रीजन क्या है कि अभी हमने यहां पर लिखा कि वॉल्टेज सेम होता है तो इसलिए हमने एक ही यहां पर वॉल्ट मीटर लगा है कि दोनों में से जो वॉल्टेज जाएगा वो एक्वल होगा तो आप चाहिए एक लगा वॉल्ट मीटर चाहिए दो लगा रीडिंग आपको कनेक्शन अच्छा देखो थोड़ा सा तो आपको लगेगा मुश्किल कि क्यों फस्ट टाइम करो परफॉर्म भी इतना नहीं किया वह लेकिन इतना जाद कोई नहीं है आपके पास पैरल कॉम्बिनेशन है आप पहले दो रेजिस्टर जो है वह उनके टर्मिनल्स कंबाइन कर जो साज़ दो रेजिस्टर सोंगे जो से दो क्विलर के अंदर थे अब उनकी जो दो कनेक्शन है न आप उनका एक कनेक्शन इससे जोईन कर लो तो यहां पर भी स्ट alors इसे तरह से ओन्ट ये और यह जो दो टर्मिनल्स जा सब्सक्राइब आन में में और दूसरा फिर एम कनेक्शन आपको यहां से एक और मिल जाएगा यहां से भी कनेक्शन और मिल जाएगा इसी तरह से आपको एक और कनेक्शन मिल जाएगा यहां से एक और कनेक्शन मिल जाएगा तो उसमें नहीं होता कि एक नौब है तो एक ही कनेक्शन लगाओ आप उसी क्लिप के साथ एक और क्लिप लगा दो तो उसी में आपको ब्रांश बन जाएगी एक के साथ दो कनेक्ट हो जाएंगे और सिंपल फिर आप उसको आगे पिन के साथ कनेक्ट करते जाओ थोड़ा सा बस डाइग्राम का है आपके पास से फैरल की थोड़ी सी डाइग्राम याद कर लोगे तो थोड़ सा आजएगा थोड़ा बहुत ही जाता है यादा आ जयाता है थोड़ा बहुत कनेक्शन करने में और मोस्ली होता यह कि कभी कबार कुछ प्रेक्टिकल्ड जैसे होते वो मतलब किसी के पास भी नहीं आता हूं प्रैक्टिकल और प्रैक्टिकल रिपीट होते हैं जिस तरह ग्लास प्रिजम वाले जो हैं वो दो तीन बार आ गए तीन शिप्ट में वो दो दो लोगों के पास आ गए तो छे बार ग्लास और प्रिजम ही आ गया तो कभी कभार ऐसा सब्सक्राइब करना तो वह आपके पास ज्यादा आए था अच्छा यह तो आपके पास प्राइल का सरक्यट हो गया इसी तरह से आप सीरीज का सरक्यट देखोगे तो सीरीज काम्बिनेशन में आपके पास यह दो रजिस्टर जो पैरल में थे वह सीरीज में आ जाएंगे तो उसकी भी डाइग्राम आप अपने सामने रखके एक बार उसके कनेक्शन को देखोगे तो आपको आइडिया हो जाएगर किस तरह से करना है अब जिस तरह अगर उसका भी एक बार कनेक्शन बता दूँ की कैस के बाद में गेट्ड वाला बता दूँगा कूँके गेट्स वाला टिए तो इसके बाद हम गेत्स वाला कर लेंगे अच्छा पुमिनिचeण भी साथ इसमें अच्छा इसमें भी हमारे पास कॉंपोनेंट्स वही सेम होंगे एम मीटर वॉल्ट मीटर रेजिस्टर बस कनेक करने का मैथड नोड़ा सा लगोगा बाकि कॉंपोनेंट्स आपके पास सारे होई हैं अब इसमें भी आप स्टार्ट करोगे तो इस टार्ट में आपके पास यहां पे तीन रिजिस्टर हैं यह दो रिजिस्टर जोन जितने बी हैं वैसी तीन ही होते तो 5 मिशीक यूँ कंबिशों में हपने इसको उस तरह से रखना हिए कि जो तीना आपके पास पैचिस वाले वह रजिस्टर ने आपने एक रखा वहां पर टैबलेट दूसरा रखा और तीसरा रखा और तीनों को आपने अब सीरीज में जॉइन करना तो सीरीज में जॉइन करने का मतलब यह कि इनके जो दो तर्मिनल्स होंगे उसको एक के साथ एक मतलब सीरीज कमaber के मतलब वह तà पूरी चेंड बंगी जाता है तो नौर्मली आप इसमें इसको इससे कनेक्ट करोगे इसको कनेक्ट करोगे तो यहापके बाद candle में कनेक्ट होगा है और कश के साहत है बाद कि बाद होगे तो यह यह आपके पाद जाएका सेकंड गानेक्षिन वाल्ट मीटर ओधद में यह आगे यहां पर हमारा वॉल्ट मीटर और उसके बाद फिर यहां से एम मीटर आजाएगा लेफ्ट साइड पर क्योंकि वह मैंशा सीरीज में लगता है तो मीटर को सीरीज में लगाएंगे वॉल्ट मीटर पैरल में लग गया और फिर बाकी हमारा पास बैटरी वगरा जाएगी पहले की कनेक्ट कर देंगे यहां पर और फिर हमारे पास पॉजिटिव नेगिटिव पर बाकी कनेक्शन आपके पास तो यह आपके पास कनेक्शन हो गया और यह वॉल्ट मीटर आ गया यह एम मीटर आ गया रजिस्टर जागए तीनो आरवन आर त्री तो यह आपके पास सारे रजिस्टर हो गए अच्छा कुछ पूछने है श्वेप लिए कि अब उसमें होता है कि अब इसमें हम करण खर अलग उस पर रखके चेक करते हैं कि अगर करण की बैलु चेंज करते तो observation कि है तो इस तरह से होता है कि current वाल्यू जिस तरह आगर आपके बाटरी नहीं है तो पावर सप्लाइ मिला रहती है एक बार जो स्टार्ट में आपके कॉरेंट की वैली मिल गई तो वह पूरे कनेक्शन में फिर आपके पास सेम चलती है तो इस तरह से वैल्यू चेंज होगी अधरवाइस वह आपके पास वैल्यू चेंज नहीं होती है तो यहां प्याइब लगा दिया हमने तो एक अमीटर लगाने का मतलब यह कि करेंट आपके पाइब यहां से जो जाएगा बैटरी से वह सेम जाएगा वह अलग बात है कि अगर आप बैटरी के साथ एक बैटरी और लगा दो वाल्टेज बढ़ गया तो करेंट की वैल्यू भ तो सीरीज में आपके पास end to end connection होते हैं मतलब एक उसका दूसरे कॉंपोनेंट के साथ हो गया इस तरह यहां तो पूरा सर्कृट आपके ब्रेक हो जाएगा इसमें पहले पी ग्जाम्पल एक दी थी कि आप सुबाश्य की ग्जाम्पल लेते हूं लेते हूं आप क्लास्व अब सीरीज चल रही होगी और अगर आप एक ही क्लास के स्टूडेंट की लाइन के सीक्वेंस को देखो तो सबका जो राइट हैंड होगा वह एक साइड पर लेफ्ट एक साइड पर है तो वह पैरल कॉम्बिनेशन होता है अबनेशन में हमारे पास एक हीवाल्ट मीटर था बाकी मिटर हमारे पास थीन थे कि कि वहाँ पर करण्ट होता यह अलगअलगच dug का चाहिए तो हमें ऑल्लेट मीटर दो तो चाहिए अब अपनी सरके डायग्राम देखना जर्णल में एक बार उसमें जितनी कॉंपरेंट्स लिखे अब यहां पर भी आपके पात जो कनेक्शन इस कनेक्शन में ब्हूंपर आपके पास सिंपल कुछ बेसिक चीजें याद रखनी हैं अगर थियूरी आपके पास स्ट्रॉंग होगी थोड़ी बहुत तो आपको सौल्फ परने में एजी हो जाएगा अब नॉर्मली आप इस तरह से देखो कि सीरीज कॉम्बिनेशन में एंड टू एंड कनेक्शन होगा और दूसरी बात ये के एम मीटर वाल्ट मीटर तो वही सीरीज और पैरल में लगेंगे ये बात तो आपके पास सेम रहेगी चाहे कोई भी कॉम्बिनेशन की बात हो एम मीटर सीरीज में होगा वाल्ट मीटर पैरल में होगा और अब सीरीज कॉम्बिनेशन में जो करंट होगा करंट रहेगा आपके पास सेम किसमें सब एक लाइन में कनेक्ट है तो करंट आपके पास सबसे एक्वल ही पास होगा और वाल्टेज की अगर हम बात करें तो सब्सक्राइब आपने कहां एक पॉजिटिव टर्मिनल आपने की के साथ कनेक्ट है ठीक है और नेगिटिव टर्मिनल रेजिस्टर के साथ चला जाएगा तो यह सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया तो करंट इसमें आप देखो वन टर्मिनल आपने यहां पर कनेक्ट किया है और दूसरा टर्मिनल भी रजिस्टर से कनेक्ट हो रहा है उसका कॉम्बिनेशन एक ही कॉम्पनेंट के साथ है इसको उसको एक ही कॉम्पनेंट के साथ लगाया जाता है कि जब उसमें करेंट एंटर होगा तो इनीशल पोटेंशल उसका कितना होगा और फाइनल कितना होगा फिर उसका जो डिफरेंस होता है कि उसको हम पॉटेंशल डिफरेंस कहते हैं कि एक है और बागी चूटी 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 चीज़ें वो तो आपके पास वोल्ट मीटर करेंट पॉल्टेज वाली यह सारी चीज़ें बेसिक क्योरी में भी यह सब चीज़ें आते कि कहां पर कौन सी कॉन्टिटी सेम रहती है तो इसमें इंपॉर्टन ही है कि दो तीन बार आप सर्कृट बनाओ उसके पेपर पर एक बार तुक्षे आपको यह होगा कि कनेक्शन याद हो जाएंगे और कनेक्शन को इतना मुश्किल है सर्कृट डाइग्राम उसमें बनाने को जब आएगी अगर यह प्राक्टिकल आ रखा अपनी टेवल पर की में आपको पता है दो कनेक्शन होते हैं अब की के साथ देखो बैटरी जा रिए तो बैटरी आप यहां पर कनेक्ट कर दोगे अच्छा की में प्लस माइनस का कॉई कॉई कॉजट नहीं होता इसका काम स्विच वाला होता है कि सर्कृट करना और कुछ लोग की में भी प्लस माइनस का कॉंसेट समझते हैं उसमें प्लस माइनस की को यह ऐसा कॉंसेट नहीं है आपने एक कनेक्शन इसके बैटरी के पॉजिटिव से लगा दिया बैटरी यह पावर सप्ले उसके लिखा होता है प्लस का है माइनस का है और दूसरा एंड आ कि आप चाहिए तो च्छोटी वैल्यूमें करेंट कर लोगर करन की वैल्यू लैसे अगर डेसिमल में जीरो पॉइंट में और अगर आपके पार हाइव एकरन की तो फिर आप उसको हाइचा वोल्टेज आपके पारडल में डिवाइड इस्की होता है कि जब कर अपके पास वहां पर फ्लो करेगा तो आप पॉम्स लॉप की डेरिवेशन अगर आपको याद हो सिंपल तो ओम्स लॉप होता है वी इक वल्स तो आई आर अब इसमें करन की वैलियू आपके पास वह वह सेम है तो अगर आपको अब इसमें वोल्टेज फाइंड आप करना है तो तीनों क वोल्ट आपको जो टोटल वोल्ट होगा वो तीनों का अलग अलग पाइंट करना होगा इसमें पल आपके पास ही हो जाएगा आई ओवर आर वन प्लस आई ओवर आर तू और वीज इक्वल तो आई आर रहें यह आई आर के एकवल होगा तो वी बन इकवल होगा आई वन आर वन प्लस आई आर तू कि करन्ट की वैल्यू सीरीज में सेम होती है और आर स्वी तो यह जो डेरिवेशन थी वह इसलिए की थी आपने के आपके बाद जो इसके अकॉर्डिंगी फाइं कर सकते हों तो पैर्ल कॉंबिनेशन में जो करन्ट की वैल्यू होती है वह श्रेम जाएगी और जो वाल्टेज की वैल्यू है वो डिवाइड हो जाती है जो वो डोनों एंड्स के जो कनेक्शन होते हैं उनका डिफ्रेंस फाइन आउट करता ह है कि मतलब इस्टार्टिंग जो आपके बाद वैल्यू थी तो बैटरी भले एक कनेक्ट हो बैटरी तो हर बार सोर्स एक ही कनेक्ट होता है लेकिन क्यूंकि आप करन्ट वहां से फ्लो करके जब रजिस्टर के थूरू करेगा तो आपके पास होगा यह कि स्टार्टिंग मे लेकिन बस होगा यह कि थोड़ी से इंटेंसिटी कम हो जाई इंटेंसिटी कम होने की वज़ए से जब आपको दूसरे टर्मिनल पे मिलेंगे और जो पहले टर्मिनल से पास हुए थे तो वह आपके पास ओवर्ल वोल्टेज होगा कि टोटल वोल्ट कितना आया अगर आप कि टींओं तो में आपको अलग अलग वॉल्ट मीटर चनेक पर आप रडोके और दूसरे के साथ अलग मेटर अचारो और तीसरे के साथ अलग करूं सब्सक्राइब में सब्सक्राइब होता है हमाल पार जिसमें वोल्टेज आएगा वो तीनों का कम्बाइन वोल्टेज होगा ठीक है वो इंडिवीजुल सबका सेब नहीं होगा अगर आपने तीनों पर फाइंड करना या आपने नुमेरिकल इसमें भी देखा होगा नुमेरिकल भी कभी आप सिरीज पैरल के सॉ त्यूंक करते हों अब कर आधा यह तो आपके पास सीरीज और पारर्ल का कंसेप्ट हो गया आप